जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SG study पे। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Indian Airforce Group C Non Combatant Exam 2022 के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो 23 नवंबर से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। मतलब कि 23 नवंबर को आपको एग्ज़ाम होगा और आप लोग का एग्ज़ाम जो है वो दिल्ली में है, ठीक है। लगभग 4-5 सेंटर थे एयरफोर्स के और उन्हीं जगह पे आप लोग का एग्ज़ाम का जो सेंटर है वो पड़ा है। तो आप लोग के मन में एक डाउट आ रहा है सबसे ज़्यादा कि सर वहाँ पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है जिससे कि हमारा जो सिलेक्शन है आसानी से हो जाए, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे ज़रूरत के डॉक्यूमेंट होते हैं उसे घर पे ही छोड़ देते हैं और उनका जो सिलेक्शन होता है वो डॉक्यूमेंट की वजह से रुक जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप लोग को लेकर जाना है। तो इन सारे डॉक्यूमेंट को अभी से रेडी कर लो जिससे कि बाद में जाकर आपको कोई परेशानी ना हो। अगर एक भी डॉक्यूमेंट इसमें से कम रहा तो आप लोग का जो सिलेक्शन है फाइनली दोस्तों रुक जाएगा और आप, आप लोग बाद में बहुत पछताओगे, ठीक है। तो ऑफिशियल जो भी डॉक्यूमेंट बताया गया, एडमिट कार्ड आया, उसके साथ साथ इंस्ट्रक्शन है, उसमें बताया गया कि कौन कौन सी चीज़ आप लोग के वहाँ पर लेकर जाना है। तो चलिए आपको बताते हैं। बस इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो पे लाइक कीजिएगा। लाइक कायम रखते 400 लाइक, मुझे उम्मीद है कि आप लोग पूरा कर दोगे। चलिए चलते हैं और आप लोगों को बताते हैं सब कुछ डिटेल में। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं इंस्ट्रक्शन को मैंने हिंदी में कर लिया जिससे कि आप लोग बहुत आसानी से सब कुछ समझ सकते हो। सबसे पहले आप लोग देखो कि इस ऊपर में क्या दिया हुआ है कि उम्मीदवारों के लिए निर्देश अग्निवीर और लड़ाकू, ठीक है। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखोगे तो भारतीय वायुसेना में चयन निष्पक्ष और पारदर्शी और केवल योग्यता के आधार पर होता है और किसी भी स्तर पर भारतीय वायुसेना में चयन या भर्ती के लिए किसी भी रिश्वत देने की आवश्यकता नहीं है। उम्मीदवार को भर्ती या चयन एजेंटों के रूप में प्रस्तुत करने वाले बेईमान और व्यक्तियों के बहकावे में नहीं आना चाहिए। बहुत सारे बंदे मुझे ये बोल रहे थे कि सर एयरफोर्स ग्रुप सी के अंदर सेटिंग है तो मुझे करवा दो, ये करवा दो, वो करवा दो। देखो भाई ऐसा कुछ भी नहीं होता है, सेटिंग वेटिंग आपको अपने मेरिट पे बनेगा, वो सब कुछ एयरफोर्स खुद बोल रहा है और आप लोग को अपने मेरिट पे ही जाना चाहिए। ये सब चीज़ से आप लोग सावधान हो जाओ, जो भी पैसा लेंगे वो बेकार में जाने वाला है, सबसे पहला चीज़, ठीक है। दूसरा चीज़ हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो प्रवेश शक्ति से पर, केवल प्रवेश पत्र और वैध आईडी प्रमाण के उत्पादन पर आधारित होगा। सभी उम्मीदवार जिन्होंने आधार संख्या जमा की है, जैसा कि उन्हें प्रवेश पत्र पर प्रदर्शित किया गया है, पहचान के प्रमाण के रूप में अपना आधार कार्ड लाना ज़रूरी है। तो सबसे पहला आप लोग काम करना है कि कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है मेरे भाई, तो आपको अपना आधार कार्ड रख लेना है, ठीक है। आधार कार्ड लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आधार कार्ड उपलब्ध नहीं है तो केवल जम्मू कश्मीर, असम और मेघालय के उम्मीदवार को परीक्षा में भाग लेने के दौरान कोई अन्य वैध आईडी प्रमाण पत्र ले आने की अनुमति है।
ठीक है, यानी कि आप हो जम्मू कश्मीर से, असम से हो, मेघालय से हो, तो परीक्षा में अगर बैठना है भाई तो अनवैलिड आईडी आपका चल जाएगा। लेकिन इन स्टेट से आप बिलोंग नहीं करते हो तो आपको आधार कार्ड दिखाना नेसेसरी है। विदाउट आधार कार्ड आपको एंट्री नहीं मिलेगा। तो मैं बताता हूँ कि अगर आप इन स्टेट को छोड़ के अगर आप दूसरे स्टेट से हो तो आपको आधार कार्ड ले जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला डॉक्यूमेंट आप लोग को आधार कार्ड लेकर जाना है, ठीक है, ये चीज़ आप लोग माइंड में एकदम बैठा लो। चलिए आगे बात करते हैं, आगे क्या चीज़ लेके जाना है। देखो तीसरा में कि उम्मीदवारों को प्रवेश पत्र में उल्लिखित तिथि और समय पर कार्यक्रम स्थल पर रिपोर्ट करना होगा, ठीक है, और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है वो चीज़ आप नीचे दिया गया है। देखो सबसे पहले कि जो भी डेट को आपको डेट दिया गया कि इस डेट को आपको आकर आपका जो होगा उस दिन एग्जाम, पीएफटी और स्ट्रीम प्रोफिशिएंसी जो टेस्ट होता है वो होगा, ठीक है, तो उसी डेट पे आपको पहुंचना होगा। अगर दूसरे डेट पे जाते हो तो फिर आपका जो भी होता है वो सब कुछ रद्द कर दिया जाएगा। जैसे कि 23 नवंबर को सबका है और सभी का अलग अलग सेंटर, जो सेंटर है उसी सेंटर पर आपको जाना होगा। ऐसा नहीं कि आपका दिया सेंटर कोई दूसरा और दूसरे सेंटर पर आप पहुंच गए तो ऐसे में क्या होगा कि आपका कुछ भी नहीं होगा, सारा चीज़ जो होगा यहीं से खेल खत्म हो जाएगा। तो जो सेंटर दिया गया है एडमिट कार्ड के ऊपर उसी एडमिट उसी सेंटर पर आपको पहुंचना है अपना एडमिट कार्ड लेकर। तो सबसे पहले आपके पास ओरिजिनल एडमिट कार्ड होना चाहिए, दूसरा चीज़ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, ये दो चीज़ होना चाहिए पहला डॉक्यूमेंट। तीसरा हम बात करते हैं यहाँ पर जो है, यहाँ पर आप देख सकते हैं लेखन पत्र, यानी कि राइटिंग पैड, मतलब कि आप एक अपना पैड लेके जा सकते हो जिसपे कि मतलब जो भी क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसको सॉल्व करने को उस पर रख कर लिख सकते हो। ऐसे वहाँ पे शायद दिया जाएगा, लेकिन इस नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि लेके जाना है तो आप लोग लेके जाना, आप लोग के बेहतर रहेगा। कोई भी कोट वोट ले लेना, आप आराम से उस पर दे सकते हो पेपर, ठीक है। तो ये एक राइटिंग पैड आप लोग को लेके जाना है। दूसरे यहाँ पर लिखने के लिए ब्लू बॉल पॉइंट आप लोग का क्या चाहिए, पेन चाहिए, यानी कि आप लोग एक ब्लू बॉल पॉइंट पेन ले लेना, ब्लू पेन आपको ज़रूरत पड़ेगी तो एक पेन आप लोगों को एक दो पेन रख लेना, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर देखो कि जब आपने ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया, ऑफलाइन फॉर्म फिलअप किया होगा तो उस समय आप लोग को क्या मांगा गया था दोस्तों, मतलब कि आप लोग से मांगा गया था यहाँ पर चरित्र प्रमाण पत्र, ठीक है, करैक्टर सर्टिफिकेट मांगा गया था। बहुत सारे बंदे उस समय लगा भी दिए थे अपना करैक्टर सर्टिफिकेट, बहुत सारे बंदे ने करैक्टर सर्टिफिकेट नहीं भी लगाए थे। जो नहीं लगाए उनका भी एडमिट कार्ड आ गया है, जो लगाए उनका भी एडमिट कार्ड आ गया है। लेकिन अगर आपके पास अभी भी करैक्टर सर्टिफिकेट नहीं तो आपके पास टाइम है, आप बनवा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों को करैक्टर सर्टिफिकेट हंड्रेड परसेंट लगेगा और जिनके पास करैक्टर सर्टिफिकेट नहीं हुआ उनको क्या कर दिया जाएगा, वहाँ से आउट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ कि राजपत्रित अधिकारी, पंचायत अधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित चरित्र प्रमाण पत्र स्कूल के प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य यदि पिछले एक वर्ष के दौरान अध्ययन किया गया है और कॉलेज के प्रधानाचार्य यहाँ पर फिर दिया गया कि पिछले एक वर्ष के दौरान अध्ययन किया गया है, ठीक है, छः महीना से अधिक पुराना नहीं, यानी कि दोस्तों छः महीना जो होगा उससे पुराना अगर आप लोग का है तो आपका जो होगा करैक्टर सर्टिफिकेट का मान नहीं दिया जाएगा, उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपका सिलेक्शन वहीं पर रुक जाएगा। तो जो भी करैक्टर सर्टिफिकेट बनवा रहे हो भाई, छः महीने का अंदर अंदर का करैक्टर सर्टिफिकेट आप लोग का होना चाहिए। करैक्टर सर्टिफिकेट आप लोग अपना क्या कर सकते हो, जो भी पंचायत अधिकारी है उससे बनवा सकते हो, ठीक है, उन सबसे, या स्कूल के प्रधानाचार्य वाला वो हो सकता है, वो भी चल सकता है, ठीक है, ये सबसे बनवाना होगा। नहीं तो आप लोग अपना एसपी के लिए क्या होता है अप्लाई करते हैं ना ऑनलाइन, ऑनलाइन करोगे रिजेक्ट फॉर्म और थाना में वेरिफिकेशन होगा वो 10 से 15 दिन में आ जाते हैं, तो वो वाला भी चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपको करेक्टर सर्टिफिकेट आप लोग को ले जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब चलिए आगे बात करते हैं, देखो कि मूल मैट्रिक पासिंग सर्टिफिकेट उम्मीदवार के उसमें नाम, पिता का नाम और उसकी जो जन्म तिथि के लिए सत्यापन के लिए आवश्यक है। तो 10वीं के आप लोगों को क्या लेके जाना होगा दोस्तों, पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों रख लेना, ठीक है। 10वीं के क्या चीज़ दोस्तों, पासिंग सर्टिफिकेट जो कि 3 साल बाद मिलता है और मार्कशीट ठीक एग्जाम होता है उसके रिजल्ट आने के बाद तुरंत मिल जाता है। तो मार्कशीट भी रख लेना और पासिंग सर्टिफिकेट रख लेना। जिसके पास पासिंग सर्टिफिकेट नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, अपना मार्कशीट लेकर जाना, ठीक है। आपको उसमें सब कुछ लिखा होता है, माता का नाम, पिता का नाम, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, वो सब इसलिए किया जाता है क्योंकि आपका जो जन्म तिथि है वो सबको सत्यापन करने के लिए, ठीक है। तो आप ये दोनों रखेंगे और दोनों को दोनों ओरिजिनल, कोई भी फोटो कॉपी लेके मत जाना मार्कशीट का, नहीं तो आपका रिजेक्शन वहीं पे तय है, आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं कि इसके बाद यहाँ पर मूल यहाँ पर मैट्रिक अंक पत्र, तो वही हो गया मार्कशीट। मार्कशीट आपको लेकर जाना है और पासिंग सर्टिफिकेट भी लेकर जाना है। ऐसा होता है कि किसी का जो होता है उम्र जो होता है इसी बार 10वीं पास करते हैं तो उनको 3 साल बाद मिलता है, तो नहीं मिल पाता है किसी कारणवश, तो वो बोलेंगे बाद में आके जमा कर देना। लेकिन अगर आपके पास है, स्कूल में आ गया, तो आप दोनों लेकर ही जाना, आप लोग के लिए बेहतर रहेगा। तो वो चीज़ यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। यहाँ पर देखोगे नोट में लिखा हुआ है कि मूल उत्तीर्ण प्रमाण पत्र, ठीक है, और यहाँ पर अंक पत्र परीक्षा केंद्र द्वारा बनाए नहीं रखे जाएंगे, विस्तृत सत्यापन पूरा होने पर ही उम्मीदवार को वापस कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि दोस्तों उत्तीर्ण मार्क प्रमाण पत्र जो होगा, ठीक है, मतलब कि जो भी परीक्षा में बैठे हो और अंक पत्र परीक्षा द्वारा बनाया गया है, परीक्षा केंद्र के द्वारा बनाया गया है, जैसे कि जो निकलता है ना ऑनलाइन, वो वाला अगर लेके जाते हो तो फिर वही है कि दिक्कत है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है नोट टू में कि मार्कशीट की इंटरनल कॉपी स्वीकार नहीं किया जाएगा, मतलब वही फोटो कॉपी वोटो कॉपी जो होता है वो सब स्वीकार नहीं किया जाएगा। अगर लेके जाते हो तो रद्द, बस आपको ओरिजिनल ही लेकर जाना है। और फिर है कि यदि कोई अभ्यर्थी फर्जी प्रवेश पत्र के साथ पाया जाता है तो उसके खिलाफ क्या किया जाएगा, कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अब देखो बहुत ऐसे बंदे हैं जिनका जो है एडमिट कार्ड नहीं आया है मेरे भाई, ठीक है, और वो क्या करेंगे, अपने दोस्त का एडमिट कार्ड लेकर सेम टू सेम वैसा ही निकलवा लेते हैं, मुहर मरवा लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं और फिर एंट्री लेते हैं। अगर पकड़े जाते हैं तो फिर क्या होगा, उन पर कानूनी कार्रवाई किया जाएगा, एग्जाम तो नहीं दे पाएंगे, साथ ही साथ वो किसी एग्जाम में भी नहीं बैठ पाएंगे, कोई भी गवर्नमेंट जॉब होगा उसमें, ठीक है। तो ऐसा काम मत करना। बहुत सारे दलाल भी होते हैं कि एडमिट कार्ड नहीं है, मैं बनवा देता हूँ एडमिट कार्ड, चलो ये वो बहुत चीज़, तो उन सब चक्कर में आप लोग मत पड़ना, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को समझना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि शरीर पर अस्थायी टैटू वाले उम्मीदवार को टैटू के आकार और प्रकार के विवरण के साथ एक एक तस्वीर, पोस्ट कार्ड आकार या क्लोजअप और टूर का दृश्य लाना होगा, ठीक है। अगर आपके बॉडी पर अगर लग रहा है कि मेडिकल मेडिकल में आप लोगों को लग रहा है कि टैटू वैटू है तो उसका फोटो वोटो आपको क्लिक करवा के लेकर जाना है, यही चीज़ है और कुछ नहीं है। अगर है तो नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए उम्मीदवारों को अपनी व्यवस्था के तहत परीक्षणों की पूरी अवधि के लिए रहने के लिए तैयार रहना चाहिए और टी ए डी ए स्वीकार नहीं होगा। यानी कि अगर आप लोग जाते हो, जैसे बिहार से हो, आप दिल्ली जाते हो एग्जाम देने के लिए, तो जो भी खर्चा वर्चा होता है वो खुद आपको अपने पर लेना है। ऐसा नहीं कि आपको एयरफोर्स वाले आपको पैसा देंगे आने जाने खाने पीने रहने के लिए, सब कुछ आपको खुद करने होंगे। तो जो भी सामान है खाने पीने के लिए वो सब कुछ आप वहाँ पर लेके जाना, ठीक है। हो सकता है कि एक दिन में भी आपका काम हो जाए, हो सकता है कि दो दिन भी लग सकता है वहाँ पर, तीन दिन भी लग सकता है। तो ये सब चीज़ के लिए एयरफोर्स बोल रहे हैं कि सब कुछ आप लोग अपने रेडी रहना, पैसा वैसा लेके आना, रहने वहने का जो भी सामान वो सब आप लोग को अपने रहना है। इसके लिए एयरफोर्स कोई जिम्मेदार नहीं होगा, कुछ भी नहीं करने वाला है। तो ये चीज़ के लिए अपना खुद से रेडी रहना, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रख लेना। उसका देखो कि कोई भी ऐसा जो सामान है इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे कि उसको लेकर आप लोग को नहीं जाना है। ऐसे फ़ोन वोन लेके जाओगे तो आप लोग लेके तो जाना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना फ़ोन के अभी काम चलता नहीं है, तो वो सब जमा हो जाएगा। लेकिन आप जब एग्जाम हॉल के अंदर बैठोगे तो आपको फ़ोन हो गया, कैलकुलेटर हो गया, वो ये सब चीज़ आप लोग को अंदर में नहीं ले जाने दिया जाएगा। बस आप लोग खाली हाथ बैठोगे, वही चीज़ आप लोग को बताया गया है कि इलेक्ट्रॉनिक संचार जो भी डिजिटल विजिटल है ये सब चीज़ गैजेट्स ये आ, मतलब यहाँ पर आप पढ़ लेना, ठीक है, सारी चीज़ ये परीक्षा के अंदर अनुमति नहीं है, ठीक है। छः नंबर वाले में देखना कि परीक्षा के दौरान किसी भी उम्मीदवार द्वारा अनुचित साधनों का प्रयोग करने पर, अनुशासनहीनता के किसी भी अन्य कार्य में शामिल होने पर, पर्यवेक्षकों या परीक्षा कर्मचारियों के आदि के साथ बहस करने की स्थिति में परीक्षा को वापस लिया जाएगा और परीक्षा के दौरान अनुचित साधनों में संलिप्त पाए जाने वाले उम्मीदवारों को अस्थायी रूप से विवर्जित कर दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों मतलब अगर परीक्षा के दौरान आप किसी भी लोगों से मुंह लगा लेते हो, अंदर में कुछ मतलब डिस्टर्ब कर रहे हो, कुछ भी जो कह रहे हैं कि बहस नहीं करो, ये करो वो करो, और आप उसके उल्टा काम कर रहे हो मेरे भाई, तो ऐसे में क्या हो सकता है कि आपका परीक्षा कैंसिल कर दिया जाएगा और वहीं से आप लोग का एयरफोर्स का जो सपना है वो चूर चूर हो जाएगा और आपको घर आना पड़ेगा, ठीक है। तो इन सभी चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा परीक्षा हॉल में जब भी बैठते हो तो। उसके बाद कोविड नाइन्टीन का इंस्ट्रक्शन क्या है उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ देखिए कोविड नाइन्टीन का इंस्ट्रक्शन जो भी सरकार के द्वारा दी जाती है उन सभी सलाहों को मांगना है, जैसे कि आप लोग मास्क लगाना, सैनिटाइजर यूज़ करना, इधर उधर थूक वूक नहीं फेंकना है और मतलब कि दो गज की जो भी दूरी है वो सब बनाए रखना है। यही सब चीज़ को आप लोग को ध्यान रखना है और कुछ खास इसमें बताया नहीं गया, ठीक है। तो यही चीज़ मतलब कि इसमें बताया गया, तो आपको अभी पता चल चुका है आज के इस वीडियो में दोस्तों कि आप लोग को एग्जाम सेंटर पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है। ये सारे चीज़ को मैं अपने टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दूंगा, तो आप लोग खुद से पढ़ना चाहते हो तो एक बार पढ़ लेना, ठीक है। लिंक का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम का, या टेलीग्राम पे जाकर सर्च कर लेना SG STUDY और ज्वाइन हो जाना, क्योंकि हर अपडेट, नोटिफिकेशन, स्टडी मटेरियल, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे सब कुछ वहाँ पर दूंगा, तो आप लोग जाके ज़रूर ज्वाइन हो जाना। साथ ही साथ Second Channel को जरूर सब्सक्राइब करना, जैसे यहाँ पे सपोर्ट दिखा रहा हूँ Second Channel पे भी जाकर अपना सपोर्ट दिखाओ, उसका भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत अच्छे अच्छे लाइफ स्टाइल के वीडियो बनाता हूँ अपने Second Channel पे भी, तो जाकर एक बार जरूर देखना, बहुत मजा आ जाएगा, ठीक है। बाकी इस वीडियो को शेयर कीजिए आपका अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि उनको भी पता चले कि Airforce Group C Non Combatant जो भी एग्जाम दिल्ली में होने वाले हैं उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट उनको लेकर जाने होंगे। तो ये सारे डॉक्यूमेंट को अभी से आप लोग रेडी कर लीजिए, बाद में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप लोग का सिलेक्शन रुक जाएगा। I hope कि बहुत हेल्पफुल हुआ होगा आज की ये वीडियो, तो शेयर कीजिएगा और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा, या इंस्टा फॉलो करके पूछ सकते हो, वहाँ भी रिप्लाई ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में अच्छे अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।